नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के 20 लाख हरा कार्डधारियों को मार्च से मिलेगा राशन। राज्य के 20 लाख हरा कार्डधारियों को सात माह बाद मार्च से राशन मिलना शुरू होगा। जेएसएफसी ने टेंडर की प्रक्रिया पूरी करने के बाद कार्य का आवंटन कर दिया है। निदेशक दिलीप तिर्की ने बताया है कि 8 मार्च तक हरा कार्डधारियों के बीच राशन वितरण का काम शुरू कर दिया जाएगा। बता दें, एफसीआई की ओर से चावल देने से इनकार किए जाने की वजह से हरा कार्डधारियों को अगस्त माह से राशन मिलना बंद हो गया था। इसके बाद जनवरी माह में सरकार की ओर से चावल खरीद को लेकर टेंडर आमंत्रित किया गया। राज्य सरकार ने जनवरी 2021 से Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना लागू की थी। इसके तहत खाद्य सुरक्षा अधिनियम से जुड़े 15 लाख लाभुकों को एक रुपये प्रति किलो की दर से चावल पाँच किलो चावल प्रति माह उपलब्ध कराया जा रहा था। अगस्त माह में कैबिनेट की बैठक के बाद पाँच लाख परिवार को इस योजना से जोड़ा गया। अब इनकी संख्या बढ़कर बीस लाख हो गई है। सरकार की ओर से चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में गरीबों को प्रति परिवार अनुदानित दर पर एक किलोग्राम दाल देने की योजना शुरू करने की घोषणा बजट की थी। बजट घोषणा के ग्यारह माह के बाद भी अब तक दाल वितरण योजना शुरू नहीं हो पाई है। Jharkhand में फरवरी के महीने में ही गर्मी ने दस्तक दे दी है। इस बार सुहावना बसंत ऋतु आया ही नहीं। बता दें, राज्य में तापमान बढ़ने से फरवरी महीने में ही लोगों को गर्मी का एहसास होने लगा है। Ranchi में जहां अधिकतम तापमान सामान्य से 4.2 डिग्री सेल्सियस ऊपर चला गया, वहीं चाईबासा का अधिकतम तापमान सामान्य से 5.7 डिग्री सेल्सियस, वहीं बोकारो का अधिकतम तापमान सामान्य से 5.3, डाल्टनगंज का अधिकतम तापमान सामान्य से 3.9 और जमशेदपुर का अधिकतम तापमान सामान्य से 4.2 से ऊपर पहुंच गया है। वहीं चाईबासा जिला को छोड़ बाकी सभी जिले में न्यूनतम तापमान भी सामान्य से ऊपर है। पारा शिक्षकों को होली से पहले मिलेगा मानदेय। शिक्षा मंत्री। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने आकलन परीक्षा में शामिल होने के लिए समय सीमा एक बार फिर बढ़ाने के संकेत दिए हैं। उन्होंने शुक्रवार को Jharkhand राज्य सहयोगी सामुदायिक शिक्षा संघ के प्रतिनिधिमंडल से शिक्षा सचिव एवं परियोजना निदेशक से बात कर जैक का पोर्टल खुलवाने का भरोसा दिलाया। इससे पहले संघ के नेता विनोद तिर्की एवं विनोद बिहारी महतो ने मंत्री को बताया कि अधिकारियों की लापरवाही के कारण अभी लगभग चार हजार पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन नहीं हो सका। आवेदन पोर्टल बंद होने से वे आवेदन नहीं कर पा रहे। पारा शिक्षकों ने पारा शिक्षकों की सेवा संपुष्टि में आ रही परेशानी से भी मंत्री को अवगत कराया है। इस पर मंत्री ने कहा है कि सेवा संपुष्टि प्राधिकार की पंचायत और प्रखंड की कमेटी में पारा शिक्षकों के प्रतिनिधि को भी रखा जाएगा। वहीं यदि कोई भी जिला शिक्षा पदाधिकारी या जिला शिक्षा अधीक्षक मनमानी करेगा तो उसे जेल जाना होगा। उन्होंने परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी से बात कर होली से पहले सभी पारा शिक्षकों के मानदेय दिलाने का भरोसा दिलाया है।
Jharkhand के सात लाख युवाओं की राय पर हुआ तय, 2016 के पूर्व की नीति पर होगी नियुक्ति। राज्य सरकार की नियोजन नीति का ड्राफ्ट तैयार हो गया है। सरकार 2016 से पूर्व की नीति को फिर से लागू कर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी कर रही है। बता दें, राज्य सरकार 27 को कैबिनेट की बैठक में नीति का मसौदा ला सकती है। उच्च पदस्थ सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार 2016 की नीति में आंशिक फेरबदल हो सकता है। सरकार ने नियोजन नीति को लेकर राज्य के युवाओं के साथ संवाद किया था। राज्य के सात लाख युवाओं को मुख्यमंत्री का रिकॉर्डेड संदेश भेजकर उनकी राय मांगी गई थी। बता दें, राज्य के नब्बे फ़ीसदी युवाओं की एक ही राय थी कि सरकार सबसे पहले नियुक्ति प्रक्रिया अविलंब शुरू करे। युवाओं की राय के आधार पर ही सरकार नियुक्ति प्रक्रिया को आगे बढ़ाने की दिशा में पहल की है। सूचना के मुताबिक गैर आरक्षित नियुक्तियों में कुछ बैरियर लगाकर सरकार नई नीति बनाएगी। Jharkhand कैबिनेट की 27 फरवरी को होने वाली बैठक स्थगित। Jharkhand कैबिनेट की बैठक अब 27 फरवरी को नहीं होगी। इस बैठक को स्थगित कर दिया गया है। Jharkhand मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा ये जानकारी दी गई। पहले 27 फरवरी को कैबिनेट की बैठक शाम चार बजे निर्धारित की गई थी। आपको बता दें कि 27 फरवरी से ही Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो रहा था। इसके साथ ही 27 फरवरी को ही रामगढ़ विधानसभा का उपचुनाव भी है। संभावना जताई जा रही है कि इसे देखते हुए कैबिनेट की बैठक स्थगित कर दी गई है। Jharkhand मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा शुक्रवार को सूचित किया गया है कि कैबिनेट की सोमवार 27 फरवरी को अपराह्न चार बजे होने वाली बैठक स्थगित कर दी गई है। प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान की राजभवन में समीक्षा। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने शुक्रवार को राजभवन में प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान कार्यक्रम की समीक्षा करते हुए कहा है कि राज्य में टीबी उन्मूलन की दिशा में प्रतिबद्धता के साथ कार्य हो, सिर्फ औपचारिकता तक सीमित न रहे, समस्याओं का समाधान सुनिश्चित करे। उन्होंने टीबी उन्मूलन की दिशा में सीएसआर के तहत सक्रियता से कार्य करने पर बल दिया। उसके साथ ही कहा कि टीबी के मरीजों के उपचार के बाद उन्हें कौशल विकास का प्रशिक्षण देकर रोजगार उपलब्ध कराने की दिशा में प्रयास किया जाए। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि अतिरिक्त पोषाहार, स्वच्छता आदि के क्षेत्र में ध्यान देकर एवं लोगों को जागरूक कर टीबी का उन्मूलन निर्धारित लक्ष्य के पूर्व किया जा सकता है। Jharkhand में होलिका दहन 6 मार्च को। रंगों के त्यौहार होली की तारीख नज़दीक आती जा रही है। इस वर्ष होलिका दहन 6 मार्च को है। पंडित कौशल कुमार मिश्रा ने बताया है कि वाराणसी पंचांग के अनुसार 6 मार्च की रात्रि शेष चार बजकर उनचास मिनट तक भद्रा है। इसके बाद होलिका दहन किया जाएगा। कुछ वाराणसी पंचांग के अनुसार होलिका दहन का मुहूर्त 6 मार्च की रात बारह बजकर तेईस मिनट से एक बजकर पैंतीस मिनट के बीच भी है, क्योंकि उस समय भद्रा पुक्ष रहेगा। इसमें होलिका दहन किया जाता है। 6 मार्च सुबह 9 बजे डंडारोपण किया जाएगा। वहीं 6 मार्च की रात ग्यारह तिरपन से पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र लग रहा है, जिसे शुभ माना जा रहा है। यह नक्षत्र रात दो बजकर दो मिनट तक रहेगा। होलिका दहन प्रातः काल के समीप होने के कारण 7 मार्च को होली सिर्फ वाराणसी में मनाई जाएगी। बाकी जगहों पर होली 8 को मनाई जाएगी।
होली के दिन उत्तरा फल्गु योग मिल रहा है। यह रात तीन बजकर तैंतालीस बजे तक रहेगा। इस दिन प्रतिपदा शाम छः सत्तावन तक रहेगा। Jharkhand में भाकपा माओवादी की साजिश नाकाम, चार आईईडी बरामद। पश्चिमी सिंहभूम के नक्सल प्रभावित गोइलकेरा थाना क्षेत्र के वनग्राम मेराल गड़ा गांव के पास नक्सलियों के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान पुलिस ने शुक्रवार को चार आईईडी बरामद कर उसे नष्ट कर दिया है। ये जानकारी पश्चिमी सिंहभूम जिले के एसपी आशुतोष शेखर दी है। सूचना पर नक्सलियों के खिलाफ ऑपरेशन चलाया जा रहा था। इसी क्रम में आईईडी बरामद किया गया। पुलिस को नुकसान पहुंचाने के लिए माओवादी ने इसे प्लांट कर रखा था। बाल संरक्षण आयोग और जेजे बोर्ड में जल्द करे नियुक्ति। Jharkhand high court. Jharkhand high court के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में राज्य बाल संरक्षण आयोग और जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड में रिक्त पदों को जल्द भरने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा है कि यदि इन पदों को शीघ्र नहीं भरा गया तो अदालत सख्त आदेश पारित करेगा। अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि इन पदों पर नियुक्ति नहीं होने से बच्चों को मिलने वाले न्याय में बाधा उत्पन्न हो रही है। आईएएस पूजा और अन्य के खिलाफ अनुशंसा पर पूछे सवाल। मनी लॉन्ड्रिंग में गिरफ्तार निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल व उनके सहयोगियों के विरुद्ध एक बार फिर ईडी ने राज्य सरकार को रिमाइंडर भेजकर यह पूछा है कि उनकी अनुशंसा पर सरकार ने क्या कार्रवाई की। ईडी ने राज्य सरकार से यह जानने की कोशिश की है कि एजेंसी ने भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम के तहत पूजा सिंघल व उनके सहयोगियों पर प्राथमिकी दर्ज करने की अनुशंसा की थी। अनुशंसा को कई महीने हो गए, लेकिन अब तक प्राथमिकी दर्ज करने संबंधी सूचना एजेंसी को नहीं मिली है। ईडी ने अपनी जांच रिपोर्ट का जिक्र करते हुए लिखा है कि पूजा सिंघल के विरुद्ध मनरेगा घोटाला में जांच के क्रम में ही यह तथ्य सामने आया था कि पूजा सिंघल ने खान एवं भूतत्व विभाग का सचिव रहते हुए अवैध खनन से भारी उगाही की है। अनुवाद की गलतियों के कारण राजभवन से वापस लौटाए जा रहे विधेयक पर उठाए सवाल। विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने विधेयकों में त्रुटियों पर शुक्रवार को राज्य सरकार के अधिकारियों से सवाल पूछे हैं। शुक्रवार को बजट सत्र की तैयारियों को अंतिम रूप देने के लिए विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने अलग अलग बैठक की। अधिकारियों के साथ बैठक में उन्होंने विधेयकों में व्याकरण की त्रुटि पर सवाल उठाया है। उन्होंने अधिकारियों से कहा है कि व्याकरण की त्रुटि के कारण विधानसभा से पारित कई विधेयक राजभवन से लौटाए जा चुके हैं। जो व्याकरण सचिवालय के अधिकारी पढ़ते हैं, वही राजभवन के अधिकारी भी पढ़ते हैं। ऐसे में अनुवाद में गलतियां कैसे हो रही है? विभागीय अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिया गया है कि विधेयकों को सदन में रखे जाने से पहले उसकी प्रति सात दिन पूर्व विधानसभा सचिवालय को उपलब्ध कराए। बर्ड फ्लू के लक्षण मिलने पर क्वारंटाइन होंगी मुर्गियां। बोकारो के चास में बर्ड फ्लू की पुष्टि होने के बाद राज्य के कृषि एवं पशुपालन विभाग सतर्क हो गया है। विभाग ने इसे लेकर सभी जिलों को अलर्ट जारी करते हुए इससे बचाव को लेकर सभी आवश्यक कार्रवाई करने तथा पशु पक्षियों पर निगरानी रखने के निर्देश दिए हैं। प्रभारी पशुपालन निदेशक चंदन कुमार ने बताया कि सभी जिला पशु चिकित्सा पदाधिकारियों को पक्षियों में बर्ड फ्लू के लक्षण पाए जाने पर उन्हें क्वारंटाइन करने तथा जांच के लिए सैंपल भेजने के निर्देश दिए गए।
उनके अनुसार बोकारो के जिस क्षेत्र में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई थी, वहां सभी मुर्गियों को मार दिया गया है। वहीं आम लोग भी ऐसा कर रहे हैं। उन्होंने विश्वास जताया है कि इसका संक्रमण नहीं फैला है। रिम्स में मरीज की मौत के बाद पोस्टमार्टम के लिए पैसा मांगने का आरोप। सड़क हादसे के बाद गंभीर रूप से घायल हुए चार मरीजों ने शुक्रवार को रिम्स में दम तोड़ दिया है। इसके बाद उनके परिजनों ने रिम्स प्रबंधन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उनका आरोप है कि रिम्स के कर्मचारी ने उनसे पोस्टमार्टम के लिए पैसे मांगे, पैसा नहीं देने पर शव देने से इनकार कर दिया। बता दें, गुरुवार को राजधानी Ranchi के ईचागढ़ क्षेत्र में हुए सड़क हादसे में कई लोग घायल हो गए थे, जिसमें पाँच लोगों को गंभीर अवस्था में रिम्स अस्पताल में भर्ती कराया गया। इसमें चार के इलाज के दौरान शुक्रवार को मौत हो गई थी। बजट सत्र पर विधायक दल की बैठक में cm Hemant ने कहा, 27 फरवरी से शुरू हो रहे Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र को लेकर शुक्रवार को स्पीकर रविंद्रनाथ महतो की अध्यक्षता में विधायक दल की बैठक बुलाई गई। बैठक के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि बजट सत्र के दौरान विपक्ष के हर सवालों का जवाब सरकार देगी ताकि सदन शांतिपूर्ण संचालित हो सके। उन्होंने कहा है कि सदन शांतिपूर्ण संचालित हो, इसको लेकर विपक्ष को भी सहयोग करना चाहिए। Jharkhand विधानसभा में बजट सत्र को लेकर आयोजित बैठक में शिरकत करने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि विधायक दल की बैठक में विपक्ष यानी बीजेपी और आजसू अनुपस्थित हैं, इससे उनका रुख स्पष्ट है। हालांकि सरकार ने सदन को लेकर तैयारी पूरी कर ली है। इधर 27 फरवरी से शुरू हो रहे Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र को लेकर शुक्रवार को स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने कक्ष में बैठक आयोजित की गई है। इकतीस मार्च तक विभागीय बजट की शत प्रतिशत राशि होगी खर्च। चालू वित्तीय वर्ष के बजट में श्रम विभाग को योजना मद में 500 करोड़ आवंटित किए गए थे। आवंटित बजट राशि में से श्रम विभाग ने फरवरी महीने तक सत्तर फीसदी राशि खर्च होने का वादा किया है। श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि इकतीस मार्च तक श्रम विभाग शत प्रतिशत राशि खर्च करने में सफल होगा। बता दें, Jharkhand में हर साल बजट की राशि सरेंडर होते रहे हैं। इस बार भी चालू वित्तीय वर्ष में जिस तरह से सरकारी विभागों के द्वारा खर्च किए जा रहे हैं, उससे लग रहा है कि एक बार फिर भारी भरकम राशि सरेंडर होगी। पिछले वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में योजना बजट के लगभग पंद्रह हजार करोड़ रुपए सरेंडर हो गए थे। इस बार राज्य सरकार ने गंभीरता दिखाते हुए विभागीय सचिव को ससमय बजट की राशि को खर्च करने के निर्देश दिए हैं। जमीन में गाड़ कर रखो पैसा, cm Hemant ने जनता को दी सलाह। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रामगढ़ में एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए अजीबोगरीब बयान दिया है। बता दें, मुख्यमंत्री ने जनसभा में मौजूद लोगों से कहा है कि अपना पैसा जमीन में गाड़ दो, लेकिन बैंक में मत रखो। उन्होंने कहा है कि आज भरोसा नहीं है कि कौन सा बैंक कब डूब जाए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि आज़ाद भारत का सबसे बड़ा पैसा का घोटाला मोदी सरकार में हुआ है। उन्होंने कहा कि अर्थव्यवस्था चरमरा गई है, पता नहीं कौन सा बैंक कब डूब जाए। कहा कि बैंक वालों का हाथ पांव कांप रहा है। cm Hemant सोरेन ने कहा है कि मैंने शुरू से गांव देहात के किसान और मजदूरों के साथ कहा था कि आप लोग अपना पैसा बैंक में मत रखिए, आजकल बैंक लगातार डूब रहा है।
आदिवासी बचाओ रैली। मोराबादी मैदान में 5 मार्च को आयोजित आदिवासी बचाओ रैली को सफल बनाने के लिए आदिवासी जन परिषद और अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद के लोगों ने शुक्रवार को कांके क्षेत्र के हुंदुर पंचायत और हुंदुर से जनसंपर्क अभियान चलाया। आदिवासी जन परिषद के अध्यक्ष प्रेम शाही मुंडा ने कहा है कि आदिवासी समाज पर चौतरफा हमला किया जा रहा है, हमारी संस्कृति एवं अधिकार छीना जा रहा है। आदिवासी समाज को करो या मरो की तर्ज पर संघर्ष को आगे बढ़ाना होगा। उन्होंने 5 मार्च की रैली में आदिवासी समाज को मोराबादी मैदान जुटने की अपील की है। धन्यवाद।